हे गाईस मैं नमीत आपके साथ आज सेर करने वाला हूं Samsung से लिटेट कुछ नए अपडेट्स जो साहद आपके लिए ज्यादा इंपोर्डेंट हो सकती है अगर आप Samsung के स्मार्टफोन को जाहतर पसंद करते हो तो इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं यहाँ से बटा दू कि Samsung आपने मिट्रें सेग्मेंटग को काफी अच्छी स्मार्टफोन नहीं बना पाता था That means कि अगर आपको कुछ अच्छी स्मार्टफोन मिलते थे तो इसकी प्राइस आपको काफी जादा हाय देखनी को मिल जाती थी But recently यहाँ पे Samsung ने अपना एक smartphone चाहना मार्गेट में लांच किया है जो कि काफी अच्छी बजट सेग्मेंट के अंदर आता है और काफी अच्छी डिसेंट इस पेस्पेस्ट के साथ आपको देखनी को मिलते हैं जो कि है Samsung का A6S अब यह smartphone आपको 18-19000 के बजट सेग्मेंट के अंदर देखनी को मिल जाता है मैं आपको बता दू कि यह 4 डिस्पले की तरह गया है तो यहां पर है चारो इंफिनिटी डिस्पले और चारो ने आपको अलग-अलग डिसाइन्स देखने को मिल जाएंगे यहां पर जो आपका चारो का नाम रखा गया है वह है infinity U, infinity B, infinity O और full infinity तो यहां पे गाई, क्या है इन सभी का मतलब आपको इस वीडियो में complete आपको समझाते हैं अच्छे तरिके से सबसे पहले आपको बताता हूँ कि infinity U का मतलब क्या होगा जैसे कि आपने सारी स्मार्फोन में देख रखा होगा कि आपको आज की टाइम में यहां पे वाटर डॉप नॉच काफी जादा ट्रेंड में चल रहा है यहां पे गाई, सिमलर उसी तरह का आपको एक नॉच देखने को मिलेगा वाटर डॉप टैप काई, बट इसका जो सेप होगा इसमें आपको किसी भी स्मार्फोन में देखने को नहीं मिला होगा जो कि काफी जादा अच्छा भी लग रहा है इस स्मार्फोन में अब जो फाइनल यहां पे डिजाइन हो है, फुल इंफिनिटी इसमें आपको कोई भी कटमार्क, कोई भी यहां पे आपको एर्पिस, कोई भी कैमरा के लिए कोई भी कटमार्क देखने को नहीं मिलेगा यह completely display होगा जो कि आपको front side से देखने को मिलेगा जो काफी interesting देखकर के लग रहा है आप इन चारू photos में देख सकते हो अब आने वाले टाइम में Samsung इन ही displays का इस्तमाल करेगा आपने smartphones में वो midrange segment के smartphones भी हो सकते हैं बट यहां पर midrange segment में अगर आपको यहां पर infinity U or infinity B जैसे display की designs देखने को मिल जाए तो काफी ज्यादा decent हो जाएगा और price point अगर Samsung अब काफी अच्छा रखता है तो Indian market में भी काफी अच्छी पकर बना सकता है Samsung अपने midrange segment की devices में जो कि आज से पहले, आज से अगर मैं 5 सार पहले की बात करूँ तो काफी अच्छा पकर था Samsung का midrange segment की devices पे बट अभी हाली में नए smartphone की company साने के बाद में Samsung में midrange segment में से अपना जो पकर था वो बिलूल से खो दिया है बट अब अगर यहाँ पे midrange segment में Samsung घ्यान देता है तो काफी अच्छी बात हो जाएगी आप सभी के लिए भी और हमारे लिए भी तो उम्मिद करता हूँ Samsung Indian users के लिए काफी जलती कुछ नया लेकर के आएगा midrange segment वाले smartphones के साथ में तो उम्मिद करता हूँ आपको ये वीडियो भी पसंद आया होगा और अकर information पसंद आया तो वीडियो को लाइक करके share कर दीजी और हो सब्सक्राइब भी कर सकते हैं हम लोग यहाँ पे रोजाना ऐसे ही content लेगर के आते रहते हैं मिलते हैं आपसे कुछ नएव वीडियो के साथ में जाते जाते गुडबाई एंड टेक कियर